अलो फैर्ज्स आया नमस्टराण के बढ़ताओ ना ना हम आपको कंप्यूटर में हाड़वेर के बारे बारें बताऊंगा पर कोंप्यूटर के हाड़वेर के डिफेनी डिफेंट टाय वेकर हैं तो सबसे बहुत हम देखते हैं SMPS के बारे में SMPS switch mode power supply होता है इसका use हम mother mode में voltage provide करने की लिए कर सकते हैं और different components में different type voltage provide करता है उसके बाद हम देखते हैं कि यह हमारा होता है 3-pin power connector स्विच mode power supply में हम power provide करते हैं इसके बाद हम देखते हैं हमारे 2 ports हैं ph2 ports होते हैं यह ps2 slots हमारे mouse और keyboard को connectivity करने के लिए होते हैं जो हमारा आप देख सकते हैं कि जो हमारा purple color का ph2 है वो keyboard के लिए है और जो हमारा green flag प्यसटू है वो mouse के लिए होता है औस आई है इसके बाद हम next component जो आपने देखते हैं यह हमारा 25-pin power connector होता है इसका यूज हम प्रिंटर को कनेक्टिविटी के लिए कर सकते हैं बट अभी न्यूज जनेशन में यह उस्वी से हमारे पिंटर कनेक्ट हो रहा है पर पहले सीजर 25 से ही कनेक्ट होते थे इसके बाद मैं आपको पताना चाहूँगा 9-pin 9-pin सीजर कनेक्टर इसका यूज हम जोइस्टेक्स को कनेक्ट करने के लिए गेंपोर को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है इसके बाद मैं 15-pin VGA कनेक्टर होता है इसका यूज हम आउटपट लेने के लिए फिक्टे आपकिसी भी LCD, LED, PLASMA को कनेक्टिविटी करने के लिए आप VGA का इसके बाद मैं आपको बता हुआ USB 2.0 port है इसके बाद मैं आपको बता हुआ USB 2.0 port है यहां पर ब्लैक आपको देख रहा है इसलिए यह 2.0 port है इसके स्पीट को बिक्टी ही होती है यहां पर हमारे चार यह USB ports रवाइट की गए गए इसके बाद मारा LAN port है इससे हम लेन कनेक्टिविटी के लिए करेक्ट कर सकते हैं और यह हमारे sound card में हमारे 3 points connect है इसका यूज़ एक blue color के लिए यूज़ होता है और जो green color के लिए और जो हमारे pink color के लिए और जो हमारे pink color के लिए यूज़ किये लगता है तो आइए friends अब हम आगे के अंदर के components के बारे देखते हैं कि हमारा अंदर की एसी blocking है Friends आइए सबसे पहले हम देखते हैं यह हमारा SMPSS switch mode power supply तो इसमें आप देख सकते हैं different different time के voltage प्रोवाइड किये गए हैं Friends यह हमारा CPU fan होता है and आप इसके अंदर देख सकते हैं heat sink भी लगा हुआ है हमारा processing जब work करता है तो ज्यादा heat होता है तो heat को absorb करके यह heat को बाहर फिकता है तो इसलिए हमारा heat fan यूज़ होता है इससे तो सहसर हमारा ठंग दाता है और ज्यादा working कर बाता है आप देख सकते हैं यहां पर हमारा RAM है RAM का port है यह हमारा DDR3 RAM port है तो Friends यहां पर यह RAM slot है दो हमारे Friends यह हमारा north bridge है और यह हमारा south bridge है और Friends इसके बादी में आप देख सकते हैं cmos battery लगी हुई है जोकि 3.2 volt इस प्रवाइड करती है Friends आप देख सकते हैं side में super ion chip लगी हुई है super ion chip पूरी working करती है और Friends यह हमारा 20 pin power connector है Friends यह हमारा 4 pin power supply है जोकि हमारे तुश्यसर में power supply करता है and Friends यह हमारे साटा connector है जिनसे हम अपने devices को connect कर सकते हैं hard disk और floppy disk को connect कर सकते हैं Friends आप देख सकते हैं मेरी यहां पर hard disk लगी हुई है तो यह मेरी साटा से लगी हुई है और Friends यह हमारा DVD writer होता है तो इसको भी हम SATA से connect कर सकते हैं Thank you friends for watching this video अंगे के रिए session में भी आपको government के hardware के और भी basic knowledge के बारे बताता रहूंगा Thank you for watching this video झाल